Hello and welcome to Synopsis, I am Krishna. आज वो डे है जिसका आप बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो 2020 के जाने का। तो देखते हैं The Hindu और Indian Express में क्या कुछ है लास्ट के टू डेज़ में। अनयूजुअल टाइम पर I am releasing, क्योंकि आज इस साल की चीज़ों को इसी साल में हम लोग फिनिश करेंगे। ये एक फ्री कोर्स है जिसको आप दे सक, देख सकते हो Synopsis IAS के इस प्लेटफॉर्म पर। और ये कोर्सेस हैं, वट एवर आप इनकी डिटेल्स पढ़ना चाहो, whatever you want to do, आप देख सकते हो, कॉपी पेस्ट करना चाहो वो भी कर सकते हो। एक चीज़ जो मैं आपको 2021 में दो चीज़ें बताना चाहूँगा, पहला न्यूज़पेपर और दूसरा आ, कि आपको अपनी इंग्लिश अगर इम्प्रूव करनी है then what should you do. देखो, न्यूज़पेपर अगर आप पढ़ रहे हो तो Prelims के लिए what I am observing, Hindu is getting better day by day than Indian Express. देखो जैसे एफ आर एस है, फेशियल रिकग्निशन सिस्टम, ये हिंदू की न्यूज़ है। Then इसके बाद आप देखो ये चाइना का थर्ड एयरक्राफ्ट लॉन्चर है, ये भी आपका हिंदू की न्यूज़ है। Then इसके बाद अगर डिजिटल ओशन प्लेटफॉर्म देखो, ये भी हिंदू की न्यूज़ है। इसके अलावा आप देखो ये आकाश मिसाइल, ये दोनों में मिल जाएगा आपको, ठीक है। एथेनॉल प्रोडक्शन, ये मुझे Indian Express में मिला तो नहीं। और अमोनिया इन रिवर्स, ये भी हिंदू की न्यूज़ है, फाइन, हालांकि ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। Then Kolar leaf nosed bat, एक ये बैट है यानी कि चमगादड़, ये Indian Express में है। तो पिछले दो दिनों में Indian Express में इतनी ही चीज़ें हैं जो न्यूज़ में है। और अगर आप Prelims का पेपर ऑब्जर्व करो तो मैक्सिमम Current Affairs ऐसे ज़रूर होते हैं जो हिंदू में होते हैं और Indian Express में नहीं होते। हालांकि अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो तो आप ये कोर्स फॉलो कर ही सकते हो। दूसरी चीज़ क्या है कि जब भी आपको ये देखना हो कि कौन सा न्यूज़पेपर बेटर है, हिंदू या Indian Express, जैसे इस साल एक बर्ड आई थी 5 मार्च के हिंदू में दी हुई है, किसी और न्यूज़पेपर में नहीं है। इसी तरह काफ़ी चीज़ें हैं जो सिर्फ और सिर्फ इस न्यूज़पेपर से आती है। दूसरी चीज़, अगर आप अपनी इंग्लिश इंप्रूव करना चाह रहे हो तो बहुत सी कॉल्स होती हैं, sometimes I am talking to students, आप डायरेक्टली एडिटोरियल पढ़कर अपनी इंग्लिश इंप्रूव नहीं कर सकते। सपोज़ अभी दीनदयाल फलाना ढिमका योजना है, आपको योजना के बारे में नहीं पता तो उसका क्रिटिकल एनालिसिस आपको कैसे पता होगा, ठीक है। Instead don't call me anti feminist और सेक्सिस्ट, बॉयज़ को जनरली क्रिकेट पसंद होता है और गर्ल्स को मेनली बॉलीवुड से रिलेटेड चीज़ें पसंद होती है। ये सब आर्टिकल पढ़ो, आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। बाकी न्यूज़ के लिए ये सब चीज़ें छोड़ दो या other coaching institute you can follow whatever. तो ठीक है, न्यूज़ देखते हैं। फेशियल रिकग्निशन सिस्टम, इस सिस्टम में जो भी टेक्नोलॉजी है वो इतनी ज़्यादा इजी नहीं है कि UPSC पूछ ले। तो ये सिंपल सी टेक्नोलॉजी है कि आपके फेस को एक डिजिटल इमेज डेटाबेस से या वीडियो डेटाबेस से चेक करता है, जहाँ पे बहुत सारे फेसेस होते हैं। अगर आपका फेस मैच कर गया then it is fine. तो ये सिंपल इन शॉर्ट यही है। अभी होने क्या लगा है इसमें, काफ़ी आईडी वेरिफिकेशन में होने लगा है। अगर आप UPSC एस्पिरेंट हो तो ट्राई करो कि अपने फेस अनलॉक सिस्टम को ना मोबाइल में ऑफ कर दो, अदरवाइज़ आप अननेसेसरी टाइम वेस्ट ज़्यादा करोगे। जितना गंदे से गंदा पासवर्ड हो सके उतना आपको डालना चाहिए ताकि आपको पासवर्ड ओपन करने में टाइम लगे। तो ये एफ आर एस क्या करता है, पिन पॉइंट करता है आपके, सपोज़ ये आपका फेस है, ये आप हो, ठीक है, तो आपके फेस पर बहुत सारे पॉइंट्स बनाता है और उन पॉइंट्स की जो लोकेशन है, सपोज़ ये सब पॉइंट्स बना लिए, इनको मैच करेगा, इनकी जो कुछ भी ऐसे जियोमेट्रिकल टाइप की चीज़ें हैं, ये चीज़ें करता है, पिन पॉइंट करता है, मेजर करता है फेशियल फीचर्स। और इश्यूज़ इसमें क्या है, एक है फॉल्स पॉजिटिव, एक है फॉल्स नेगेटिव। फॉल्स पॉजिटिव मतलब जो आप हो ही नहीं वो रिकॉग्नाइज़ कर लिया, सपोज़ आप ट्रंप हो और ट्रंप को मोदी की तरह रिकॉग्नाइज़ कर लिया। और दूसरी चीज़ कि ट्रंप को ट्रंप की तरह ही रिकॉग्नाइज़ नहीं किया, दैट इज़ फॉल्स नेगेटिव, कि मतलब आपको ही रिकॉग्नाइज़ नहीं किया। तो ये जो भी साइंस है उसके हमेशा कुछ इश्यूज़ होते ही हैं। न्यूज़ में क्यों है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ने रिसेंटली इसको यूज़ करना शुरू किया, अभी इस पर कोई लॉ या गाइडेंस तो है नहीं, ठीक है। इसको पोटेंशियली इन्वेजिव टेक्नोलॉजी कहा जाता है। क्यों इन्वेजिव है? इसको फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट देखा जा रहा है, privacy and freedom of speech and expression, article 21 and 19 1A। तो जो जस्टिस के एस पुट्टास्वामी केस में सुप्रीम कोर्ट ने थ्रेशोल्ड दी थी उसको ये फाइनलाइज नहीं करता, तो फिर ऑब्वियसली फिर हिंदू वाले तो पीछे पड़ ही जाएंगे, फाइन। तो ये एफ आर एस है मेनली Prelims के लिए, तो ये पॉजिटिव ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ये आपको पता होनी चाहिए definition false positive and false negative क्या है। देन दूसरी न्यूज़ देखते हैं, China third aircraft carrier launch करने वाला। अब एयरक्राफ्ट कैरियर ये सब चीज़ें बार बार आती हैं Synopsis IAS के प्लेटफॉर्म पर, सपोज आप सर्च करते हो तो आपको मिलेगा यहाँ पर 2020 सीरीज़, यहाँ साइंस एंड टेक में देखना, यहाँ मैंने पढ़ाया है आपको ये वाले लेक्चर में सरफेस फ्लीट, इसमें स्पेशली एयरक्राफ्ट कैरियर ही पढ़ाए हैं। इसके अलावा भी बाकी आप इस सीरीज़ में और वीडियोस चेक कर सकते हो, यूट्यूब पर फ्री है पूरा साइंस एंड टेक। तो थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर से पहले फर्स्ट और सेकंड देखते हैं। जो ये लियाओनिंग, ये पहला एयरक्राफ्ट कैरियर था, सोवियत टाइम के एक क्रूज़ को रेट्रोफिट किया था, 2012 में कमीशन किया गया था। देन शैंडोंग, ये दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है, पहला जो उनका इंडिजिनस था जो चाइना ने अपने यहाँ बनाया था, और इसको ऑलरेडी डिप्लॉय तो कर दिया गया है ताइवान स्ट्रेट्स में और साउथ चाइना सी में, और लेकिन इसको कॉम्बैट रेडी नेक्स्ट ईयर बनाया जाएगा। कॉम्बैट रेडी मतलब कि फाइट में आप इसको यूज़ कर सको। एयरक्राफ्ट कैरियर आपको क्या करता है, सपोज़ ये वास्ट ओशियन है, ठीक है, बहुत बड़ा ओशियन है, अब यहाँ पर कोई लैंड नहीं है, यहाँ आपने अपना एयरक्राफ्ट कैरियर रख दिया, इससे आप फ्लाइट को ला सकते हो, ले जा सकते हो। मतलब ये आपको एक स्टेबल लैंड, स्टेबल बेस का रिप्लेसमेंट प्रोवाइड करता है इन वाटर, मतलब काइंड ऑफ लैंड सिस्टम आपको प्रोवाइड कर दे रहा है। यहाँ पर पूरा आपको एयरपोर्ट की फैसिलिटीज़ मिलती हैं, पूरा जो एयर बेस के अलावा जो आर्मी बेस है सबकी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, ठीक है। तो ठीक है, थर्ड वन आएगा जो चाइना का थर्ड होगा, ये लार्जेस्ट भी होगा। तो आपको Prelims के लिए नाम याद कर लो कि ये चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियर है। तो ये हिंदू की न्यूज़ है। देन जो थर्ड न्यूज़ है that is digital ocean platform. तो what is this D O C? Simple सी बात है, ओशियन डेटाबेस के लिए है, ठीक है। तो I N C O I S इन्होंने दिया है, one stop solution for all data for varied users. ये सब चीज़ें मेंस में इस तरह की बकर की जाती है, Prelims आंख बंद करके ऑल ऑफ द अबव मार दिया जाता है, अनटिल अनलेस यहाँ पर किसी दूसरी कंट्री का नाम ना लिखा हो। इसलिए ऑल ऑफ द अबव मारने से पहले आपको चेक कर लेना चाहिए कि मतलब कोई अनयूजुअल कीवर्ड तो नहीं डाल दिया है यहाँ पर, स्ट्रेटजिक के बदले यहाँ पर थ्रेटनिंग यूज़र्स लिख दे या कुछ भी नॉन स्टेट एक्टर्स लिख दे तो फिर वो गलत हो जाएगा। Then ministry of science and tech obviously ये uh, लेके आएगी इस तरह की फालतू चीज़ें, और ये अगर आपको रटना हो तो मर्ज़ी आपकी। देन अगली न्यूज़ है आकाश मिसाइल एक्सपोर्ट। अगेन जो भी मिसाइल सिस्टम है, मिसाइल टेक, अगेन आपको इसी साइंस एंड टेक में मिलेगा। पूरी मिसाइल टेक्नोलॉजी यहाँ पर अच्छे से समझाइए आप, बिल्कुल घर में मिसाइल बनाओ, घर घर मिसाइल, आत्मनिर्भर भारत अभियान को सफल करो। तो ये न्यूज़ है। तो आकाश जो मिसाइल है, medium range mobile surfa surface to air S A A M, ठीक, डी आर डी ओ ने डेवलप की है और बाकी लोग बनाते हैं, that is not important. India में ज़्यादातर चीज़ें डी आर डी ओ ही डेवलप करता है, ठीक है। देन इसके बाद एक स्कीम है जो एथेनॉल इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है। एथेनॉल प्रोडक्शन का एक टारगेट है कि गवर्नमेंट ये चाहती है कि 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग हम करें 2030 तक। तो पहला एम ये है। दूसरा एम ये है कि भैया जो आपकी प्रोडक्शन और डिस्टिलरी कैपेसिटी है उसको हम 1000 करोड़ लीटर तक ले जाएं। तो उसके लिए गवर्नमेंट ये इंटरेस्ट सबवेंशन देना चाह रही है। इंटरेस्ट सबवेंशन मतलब जो आपने लोन लिया है, सपोज आपको 10% इंटरेस्ट पे करना है तो 4% आपको गवर्नमेंट दे देगी, 6% आप दोगे। So this amount is known as interest subvention. तो C C E A chaired by P M, ये आपको पॉलिटी से पता होना चाहिए। इन्होंने एक मॉडिफाइड स्कीम दी। पहले इसमें सिर्फ मोलेसेस बेस्ड प्रोडक्ट हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने ग्रेन बेस्ड डिस्टिलरी भी दे दी। तो ऐसी ग्रेन बेस्ड डिस्टिलरी जो कि ड्राई मिलिंग प्रोसेस यूज़ करती है, और ऐसी मोलेसेस बेस्ड डिस्टिलरी जिनको सी पी सी भी अप्रूव करे, चाहे वो कोई भी मेथड यूज़ करे। तो ये दो चीज़ें हैं, ये याद करना हो थर्ड लाइन तो याद कर लो, बट ये वाली लाइन तो याद ज़रूर कर लेना कि इस स्कीम में क्या चीज़ें ऐड की गई हैं। देन ये जो दिल्ली के पेजेस हैं, कई बार यमुना में अमोनिया को लेकर काफ़ी इश्यूज़ आते हैं, तो दिल्ली कभी इनको ब्लेम कर देता है, कभी वो वाले लोग इनको ब्लेम कर देते हैं, हाँ, पहले आप पहले आप चलता है। तो ammonia in river industrial effluent की वजह से आता है, इंडस्ट्रीज़ के जो भी सॉलिड वेस्ट या लिक्विड वेस्ट है उनकी वजह से आता है, और ट्रीटमेंट होता है इनका ओजोन बेस्ड यूनिट। तो इसको ऐड करने का मेरा पर्पज़ ये है कि ये लाइन आपको पता होनी चाहिए, पहली लाइन तो ईजी है। देन नेक्स्ट वन, ये जो कोलार लीफ बैट है, कोलार की एक केव में मिलता है किसी गांव में, विलेज में, तो इनकी जो भी नंबर्स हैं टू वन फिफ्टी तक आ गए हैं घट के, इतना खा गए लोग इनको मार मार के, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। हैबिटेट इनका क्या है, endemic to India, only in Kolar caves मिलते हैं, इसी वजह से इनको कोलार लीफ नोज्ड बैटल कहते हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में अभी तक इसको आयरोनिकली अभी तक कोई भी स्टेटस, प्रोटेक्शन स्टेटस नहीं दिया, तो आप खा जाओ मार मार के, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि जो कर्नाटका का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने बी सी I T के साथ इनको एक्सटिंक्शन से बचाने की मुहिम छेड़ दी है। What is B C I T? This is important कि एन जी ओ है बेंगलुरु में। फाइन। तो बैट्स के बारे में आपको थोड़ा पता होना चाहिए। बैट्स की अराउंड 130 स्पीसीज़ मिलती हैं इंडिया में। मैमल है लेकिन one of the least studied mammal in India है। ये पॉलिनेटर्स हैं। पॉलिनेटर मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह सीड्स को ले जाते हैं। इनकी मेन डाइट नेक्टर है। नेक्टर फूल में कुछ होता होगा। इंसेक्ट कंट्रोल में भी हेल्प करते हैं। और ये इनके साथ एक पॉजिटिव चीज़ है जो इनके लिए नेगेटिव होती जा रही है, they are highly adaptable creatures. मतलब ये ह्यूमन हैबिटेशन के आसपास ऑफन पाए जाते हैं और अर्बन सेटलमेंट्स में भी मिलते हैं। इस वजह से इनको वल्नरेबल है या फिर थ्रेट ज़्यादा होता है। So this is all for these two days. और 2020 में जो भी चीज़ें बची हैं उनको हम पीटी जो 360 डिग्री है उसको लॉन्च करेंगे। It will be launched in January and Feb. 15 जनवरी के आसपास से लॉन्च होने शुरू हो जाएंगे। डिफरेंस ये होगा कि ऑल अदर कोचिंग्स आपको एक या डेढ़ महीने पहले लॉन्च करती हैं। We are launching this in five to six month time देकर आपको, ताकि आप एग्जाम से पहले आराम से रिवाइज़ कर पाओ। ठीक है। Then again offline batches around twenty fifth of Jan से प्लान्ड है। तो if you are interested then you can contact us here and wish you all a very happy new year 2021। तो बाकी ठीक है, आराम करो, मज़े करो।